अगेन वेल्गम टू माय किचेन हरकोई शेफ आज मैं आपको बताने जा रही हूं आलो के टिक्की और यह फटा फट से बन जाती है यह बहुत टिस्टी लगती है यह जो टिक्की बन रही है इसको आप व्रत में भी यूज कर सकते हूं और ऐसे सिंप्ली भी मना के खा सकते है बस इसमें फरक कितना होगा कि अगर आपको नॉर्मली खाना है तो आप वाइट सॉल्ट का यूज कर सकते हैं और अगर आपको व्रत में खाना है तो आप सिंधा नम डाल सकते हैं तो आए फिर फटा फट से बनाते हैं यह मैंने बॉयल आलो को लिया है इसको मैंने इसमें अब बाकी सारे चीज मिक्स करते हैं तो यह हमारा दो से तीन आलू बॉल्ड है यह कॉर्ण फ्लोर है आरा रोट यह दो से टू से ट्री टेबिल स्पिन इस पे यह भी स्में लेंगे ठोड़ी से अदरक इसमें आदरक और मिर्ची का मेन टेस्ट होता है तो अदरक और मीर्ची आपको अच्छे से डालना है तभी यह बहुत बढ़िया टेस्टी बने गाए हरी मिर्ची और यह धनिया है यह आप्शनल है आपके पास है तो डाल यह नहीं है तो कोई बात नहीं है तेस्ट के कॉर्णिंग सॉल्ट यह मैं वाइट सॉल्ट डाल रही हूं तो इस्कोब अद्द्द्दर्ट तो इस्कोब अविक्स वैलता तो यह हमारा आलो मिक्स होके रेडी हो गया है अब आए इसकी टिक्क्या बनाते हैं तो इसकी टिक्क्या मनाते हाथ में थोड़ा सा ओई लगाएंगे और इसकी टिक्क्या बनाएंगे इस तरीके से पिर्ट नम्वबे में यासे करके आप तल सकते हैं और एक इसको राउंड में जिसे सारी टिक्या मिलती है आपको इसकी मार्कट में या तो तो में ऐसे बना लेती हूं तो यह मैंने टिक्कियां रेडी कर लिए है अब आए इसको फ्राइ करते हैं इसे अब गोल्डेन ब्राउन होने तक फ्राइ करेंगे यह दिखिए इस होने ही वाला है बिस दो मिनिट और आपस में चिपक जाते हैं उनको इस तरीके से अलग कर लें आपस में चिपक जाते हैं यह आप देख सकते हैं बिल्कुल भी कहीं से फटा नहीं है जैसे बहुत सारे टिक्की होते हैं कि फट जाते हैं यह दो बहुत ही क्रिस्पी कुर्पुरी बनके रैडी होगी और यह बहुत टेस्टी बनती है आप देख सकते हैं कितनी जल्दी जल्दी फटा फट बन गए इसमें जादा महनत भी नहीं है और बहुत कम चीजों में यह फेटा फेट से बन गया है तो आप प्लीज इसे ट्राइक जरूर कीजिएगा तो यह हमारा बस सब रेडी है अब मैं इसे निकालती है तो यह हमारी टिक्किया रेडी है अब इस पे डालते हैं यह धन्ये के चटनी तो यह हमारी टिक्किया रेडी है अब यह फटा फटा खतम होने वाला है तो प्लीज आप भी ट्राइ कीजिए यह आपने देखा यह बहुत ही सिंपल है और जितना सिंपल चीजे होती हैं रियली वह उतनी टेस्टी भी होती हैं तो आप इसे ट्राइ कीजे और प्लीज मुझे बताए कि ये आपको कैसा लगा और मेरे चैनल को प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजे थैंक यू